कुछ बच्चे कटे होट और तालू के साथ बैदा होते हैं। तालू मुझे अंदर का उपरी भाग होता है। और इन बच्चों के तालू में छेद होता है या वो कटा हुआ होता है। ये एक सामान्य विकृती है और एक अच्छे डॉक्टर द्वारा ओपरेशन से बिल्कुल ठीक हो सकती है। और वो भी पूरी तरह मुफ्त। कटे हुए तालू को बाहर से देखा नहीं जा सकता। लेकिन इसका इलाज बहुत जरूरी है। ठीक समय पर अगर इसे बंद नहीं किया गया, तो बच्चा बड़ा होकर ठीक से बोल नहीं पाएगा। इसके अलावा और भी बहुत समस्याएं आ सकती है। जैसे नाक से दूद या खाना बाहर निकलाना, बार-बार खांसी जुकाम होना और बच्चे का बिमार पढ़ना। तालू के इस छेत का इलाज सिर्फ ऑपरेशन द्वारा क्या जा सकता है। और उस ऑपरेशन के लिए बच्चे का पूरी तरह स्वस्थ होना बहुत ज़रूरी है। बच्चे को स्वस्थ और ऑपरेशन योग्य बनाने के लिए उसकी खुराक और भोजन सही होना चाहिए। बच्चे के लिए मा का दूद अम्रित समान है। बच्चे के लिए उससे अच्छी और कोई खुराक नहीं। लेकिन कटे हुए तालू के कारण कुछ बच्चे मा का दूद नहीं पीबाते। दूद की साथ वो बहुत सी हवा पी जाते हैं। इससे बच्चे का पेट फूल जाता है और मा को लगता है कि पेट भर गया। ऐसे बच्चों को दूद पीने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनद भी करनी पड़ती है और वो बहुत ठक जाते हैं और मा सोचती है बच्चा दूद पीकर सो गया। इस वीडियो द्वारा हम माताओं को बताएंगे कि ऐसे कटे हुए तालू वाले बच्चों को दूद कैसे पिलाएं। इन बच्चों को सीधा स्तन से दूद पिलाना ही सबसे अच्छा तरीका है। दूद पिलाते समय बच्चे को सीधा रखें जैसे वो खड़ा हो। क्योंकि ये बच्चे पूरी थाकत से दूद नहीं खीच पाते, इसलिए मा कुद दूद पिलाते समय अपनी स्तन को दबा दबा कर दूद का प्रवाह बढ़ाना बहुत जरूरी है. लेकिन अगर मा ने इसे बहुत ज्यादा या तेज तेज दबाया, तो दूद ज्यादा बहेगा और बच्चा उसे अंदर नहीं ले पाएगा. उस हालत में थोड़ा धीरे हो जाएगे. अगर शुरू में ये ठीक से ना हो पाए तो चिंता मत कीजिए. थोड़े ही दिनों में मा और बच्चा एक दूसरे से अर्चस्ट हो जाएंगे. कटे हुए तालू वाले बच्चे दूद के साथ बहुत सी हवा पी जाते हैं. इसलिए ये बहुत जरूरी है कि उन्हें थोड़ी थोड़ी देर बार डकार दिलवाएं. उसके लिए बच्चे को कंधी से लगाकर हलके हलके उसकी पीट पर नीचे से उपर की तरफ मालिश करें. थोड़ी ही देर में आपको डकार लेने की आवाज आएगी. इसे आपको दूद पिलाते समय काफी बार दोहराना पड़ेगा. यदि किसी कारण मा अपना दूद बच्चे को सीधा नहीं पिला सकती, तो वो अपना दूद हाच से निकाल कर किसी बड़तन से चमश द्वारा या फिर बोतल से भी बच्चे को पिला सकती है. कुछ जगा ऐसे बच्चों को दूद पिलाने के लिए खास बर्तन या खास बोतलें भी मिलती है उनका प्रयोग भी किया जा सकता है अगर खास बोतल ना भी मिले तो साधारन बोतल के निपल के सुराख को काट कर बढ़ा करके काम लिया जा सकता है लेकिन ये अवश्य सुनिश्चित कर लें कि इस्तिमाल में लाने वाला बर्तन या बोतल पूरी तरह से साफ और स्वच्च है इन्हें इस्तिमाल से पहले कम से कम दस मिनिट उबाल लें ऐसा ना करने से बच्चा बीमार पढ़ सकता है और उसके स्वास्थ को नुकसान हो सकता है यदि किसी कारण से मा अपना दूद बच्चे को पिला नहीं सकती तो गाई का दूद या बाजार में मिलने वाले डिबबी का दूद भी पिलाया जा सकता है ये मा की दूद की जगा तो नहीं ले सकते, लेकिन अगर कोई और रास्ता ना हो, तो इनसे काम चलाया जा सकता है अगर बच्चे को गाय का दूद दिया जा रहा है, तो उसे किसी साफ बरतन में पहले पूरी तरह उबाल लें और फिर ठंडा होनी पर बच्चे को चम्मच या बोतल से पिलाएं और अगर बच्चे को डिब्बे का दूद दिया जाना है, तो दूद बनाने से पहले पानी को अच्छी तरह उबालनी और उसे ठंडा कर लें और कभी भी डिब्बे पर लिखी हुई मात्रा से कम दूद का पाउडर मट डालें ज्यादा पानी और कम पाउडर डालने से बच्चे को पूरी खुराक नहीं मिलेगी और वो पूरी तरह स्वस्थ नहीं हो पाएगा ये एक बार फिर बताना बहुत जरूरी है कि जो भी बर्तन, चम्मच या बोतल इस्तेमाल करें वो पूरी तरह साफ और स्वच्च हो अगर बच्चे को किसी कारण आप सीधा अपना या बोतल से दूद ना पिला सकें, तो जल्दी से जल्दी डॉक्टर की सला लेकर उसे नरम ठोस आहार देना शुरू कर दें हमें ये कैसे पता चलेगा कि हमारे बच्चे का पोशन पूरा और ठीक हो रहा है? इसका सबसे आसान और अच्छा तरीका है बच्चे को नियमित रूप से स्माइल ट्रेन के अस्पताल ले जाते रहना लेकिन अगर वो मुम्किन ना हो तो बच्चे के वजन का ध्यान रखना, उसका पूरा पूरा रिकॉर्ड रखना और समय समय पर एक बच्चों की डॉक्टर की सलाह लेती रहना बेहत जरूरी है जब कटे होट और तालू के साथ पैदा हुआ बच्चा ऑपरेशन की सही उम्र पर पहुँच जाएगा तो स्माइल ट्रेन के अस्पताल में डॉक्टर उसका पूरा मुआयना करेंगे और ऑपरेशन की तारीख तै करेंगे या फिर आपको आगे के लिए सलाह देंगे क्रिपया उनकी सलाह को अच्छी तरह समझ कर उसका पूरा पूरा पालन करें और चिंता बिलकुल मत करें बच्चे का पूरा इलाज शुरू से आखर तक एकदम मुफ्थ होगा कोई आपसे एक रुपया तक नहीं मांगेगा और ऑपरेशन के बाद आपका बच्चा पूरी तरह से ठीक हो जाएगा और एक सामान्य बच्चे की तरह अपना बच्चपन खेलते गूदते बिता कर बड़ा होकर एक स्वस्थ और अच्छा नागरिक बनेगा स्माइल ट्रेन दुनिया में ऐसे हजारों बच्चों का इलाज हर साल कराती है लेकिन इसके लिए बच्चे की मा का सहयोग बहुत जरूरी है धैर ये रखे, परिशान मत हो ये कटा होट और तालू एक सामान्य विक्रती है और पूरी तरह से ठीक हो सकती है लेकिन आपके सहयोग से चिंता मत कीजे, स्माइल ट्रेन है ना आपके सहीचा का सहीचा की मत कीजे़ पुमा जरूरी है